गुटहल चैनल पर आज हम देखते हैं, एकदम कडारे और खस्ते, फॉक्स्टेल मिलिट के मेती के पराटे फॉक्स्टेल मिलिट में बहुत अच्छा फाइबर होता है, इसे एक पॉजिटिव मिलिट भी कहा चाता है एक बहुत अच्छा होल ग्रेन है, हमारे मिलिट मेन ओफ इंडिया डॉक्टर खादर वली कहते हैं कि फॉक्स्टेल मिलिट हमारी लग्स के लिए बहुत अच्छा है इसलिए हमें थंडी के मौसम में जरूर खाना चाहिए हमने एक foxtil minute को पहले 6 गंदा पानी में बिगा दिया है फिर इसे हलका दूप में सुखा के इसे grind कर लिया grind करने के बाद इसका powder इस तरह से बन जाता है अब घर में mixer grinder में भी इसे grind कर सकते है तो हमने यहाँ पर तीन चमच foxtil minute लिया है प्रिस में एक चमच हमने बेसन डाला है पाइंडिंग लाने के लिए हमने एक चमच के हुगा आटा भी ढला है फिर हमने अच्छे से धोके मेती और हरी मिच डाली है तो अले सारे मसाले जैसे की हल्दी, नमक और लाल मिर्च थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा अजवाइन दो-तीन ड्रॉप्स तेल के डाले और फिर थोड़ा से ड्रॉप्स पानी के डालके इसे गुन लिया इसे हम आटा गुनते हैं इस तरह से गुनने के बाद हमने इसे पंद्रा में ट्रग दिया सेट होने के लिए और फिर हमने इसे रोटी की तरह से बेला हम यहाँ बहुत टेस्टी लेयर्ट पराथा बना रहे हैं इसलिए हमने थोड़ा से नमक मिर्ज डाल के इसे इस तरह से लेयर्ज में घुमा लिया फिर थोड़ा सूखा आठा लगा के हमने इसे बेल लिया इसे layered roti, layered paratha या kerala paratha भी बोल सकते हैं तो आगनम होने पे हमने ये paratha तवे पे डाल दिया और फिर हमने इसे दोनों side पका लिया हलका सा तेल लगाया और हो गए हमारे कुरकुरे paratha तयार ये गे होगे paratha से भी ज़्यादा कुरकुरे और tasty बनते हैं और healthy भी है तो आप इस गर्म गर्म पराठे को दाजी धाई के साथ खाईए मेथी और हरी सब्स या थन्डियों में बहुत अच्छी मिलती है और ये हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है तो आप ऐसे healthy मेथी के पराठे घर पे ज़रूर ट्राइ करें जो healthy भी है और tasty भी है ये मेथी के पराठे डापेटीस के पेशन के लिए भी अच्छे है ये चानल का यही मकसद है कि आप स्वस्त रहें इसलिए हम आप पे अपनी healthy रेसपी शेयर कर रहे है वीडियो को लाइक करें और शेयर करें चानल को सब्सक्राइब करें healthy खाना खाए बनाई और शेयर करें गोठल चानल के ओर से वीडियो वेरी हापी विटन सीजन